Hello students, welcome to my YouTube channel English by Jyoti. आप यहाँ पे पढ़ोगे क्लास नाइन से लेके ट्वेल्थ तक का English prose, poetry, supplementary. Even then poetry अगर मैं पढ़ाई हूँ तो मैंने उसका एक्सप्लेन सेंट्रल आइडिया भी बताया, क्योंकि आपके एग्जाम में फोर्थ नंबर का सेंट्रल आइडिया आता है। फोर्थ नंबर का आता है, मैंने उसका माय मदर एट 66 का भी सेंट्रल आइडिया मैंने बताया है। और an elementary school in classroom, ये क्लास ट्वेल्थ का सेकंड पोएम है, मैंने इसका एक्सप्लेनेशन कर दिया है और आज मैं इसका सेंट्रल आइडिया बताने वाली हूँ। सेंट्रल आइडिया मतलब सेंटर पॉइंट, क्या सेंटर पॉइंट है उस पोएम का, एग्जैक्टली पोएट कहना क्या चाहता है, आप अपने वर्ड्स में भी बता सकते हो, ठीक है। Central idea, The theme of the poem, An Elementary in a Classroom, is the plight, poor, uh, plight of poor children living in a slums. जो इस पोएट्री की थीम है, गंदी बस्तियों में जो रहते हैं गरीब बच्चे, उनकी दुर्दशा पोएट ने बताई है कि उनकी कैसी क्या दुर्दशा है। तो क्या है the theme of the poem an elementary in classroom is the plight में होता है दुर्दशा और पुअर चिल्ड्रन, गरीब बच्चों का जो गंदी बस्तियों में रहते हैं, उनकी क्या दशाएँ हैं, क्या दुर्दशा है। The poet Stephen Spender wants the life of the slum and children be changed. Poet क्या चाहते हैं इसमें, स्टीफन स्पेंडर क्या मतलब पूरे पूरे पोएट्री में आप देखोगे वो एक ही चीज चाहते हैं कि जो भी गरीब बच्चे हैं, जो इन गंदी बस्तियों में रह रहे हैं, जिनका कोई भविष्य नहीं है, इनकी लाइफ चेंज हो, इनको सुधारा जाए, इनको आगे लाया जाए। He wishes them to live in hygienic, healthy and beautiful, beautiful environment. वो क्या चाहते हैं, वो आपसे, वो हमसे, वो अध्यापक से क्या चाहते हैं? वो चाहते हैं कि वो एक अच्छा अच्छा लाइफ जिए, हाइजीनिक यानी कि एक स्वास्थ्यकर जिंदगी जिए। क्योंकि आपने पोइट्री में पढ़ा होगा या फिर आप जाके देख लीजिए कि वहाँ ऐसे ऐसे बच्चे हैं जिनके हड्डियाँ जो हैं वो चमड़ों के बाहर से झाँक रही हैं, मतलब इतने पतले हैं कि चमड़ों के अंदर से पूरा मतलब पूरी हड्डी दिख रही है उनकी। कोई कुछ बच्चे हैं जो गठिया रोग है। तो क्या यहाँ पे पोएट चाहें, he wishes them to live in a hygienic, healthy and beautiful environment. वो स्वास्थ्य हेल्दी रहे और एक ब्यूटीफुल इन्वायरमेंट मतलब एक हरी धरती, हरी हरियाली हो चारों तरफ, नीला आसमान हो, क्योंकि वो एक गंदी बस्ती में रहता है, इन सब चीज़ों का उन्हें नहीं पता है। तो एक अच्छा वातावरण, इन्हें पढ़ाई का वातावरण उन्हें मिले। He wants their bleak future to be bright. वो चाहते हैं जो उनकी जिंदगी काली हो चुकी है, जो डार्कनेस से भरी हुई है, वो ब्राइट हो जाए। The poet further says that if governor, teacher, inspector do something, transform their life, it can be changed. वो आगे कहते हैं कि अगर सरकार, हम, अध्यापक, जो लोग निरीक्षक जाते हैं, ये सारे लोग चाहें, सारे लोग कुछ करें तो मे बी इनकी लाइफ चेंज हो जाए। तो हो सकती है भाई, अगर आप हम करें तो मे बी इनकी जो उस गंदी बस्ती से इन्हें हम आगे ला सकते हैं। ट्रांसफॉर्म दियर लाइफ, उनकी लाइफ बदल सकती है। इट कैन बी चेंज, वो चेंज हो सकती है। तो ये तो पूरा सेंट्रल आइडिया था। आपको एक्सप्लेनेशन देखना है तो आप जाओ मेरे चैनल पे है, बट सेंट्रल आइडिया भी इंपॉर्टेंट है। चार नंबर का आता है, तीन पोएम के नेम दिए रहेंगे आपके उसमें पेपर में, उनमें से किसी एक को आपको करना है, एक चार Centeral Idea, ठीक है। तो ये हो गया। और अच्छी लगी हो एक्सप्लेनेशन तो भाई सब्सक्राइब कर दीजिए, भी हम भी नए नए हैं यूट्यूब पे। और thank you for watching.